People and history के लेटेस्ट बायोग्राफी अलर्ट के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।
Sixty five one take one action.
ये दास्तां है भारतीय सिनेमा के महानतम डायरेक्टर्स में से एक की। नाम है जिनका बिमल रॉय, जिन्हें पूरी फिल्म इंडस्ट्री बिमल दा कह के पुकारा करती थी। इनका जन्म हुआ बारह जुलाई सन उन्नीस सौ नौ में। ये दरअसल एक बंगाली जमींदार परिवार से ताल्लुक़ रखते थे। स्थान था ढाका सुतरापुर, जो कि उस वक्त पूर्वी बंगाल का हिस्सा था और आज बांग्लादेश में है। बिमल रॉय साहब ने बड़ा कड़ा संघर्ष भी किया और बहुत से धोखे भी खाए, लेकिन अक्सर अपनी खामोशी से इन्होंने बहुत से जज्बात बयां कर दिए। बिमल रॉय ने बड़े बड़े फिल्म मेकर्स को मौके दिए, बड़े बड़े गीतकारों को, और बहुत से ज़बरदस्त अभिनेता इनके साथ काम करने की इच्छा रखते थे।
हाँ हाँ, उसी के यहाँ।
जी हुक्म फरमाइए।
बिमल रॉय साहब की दरअसल स्टिल फोटोग्राफी में खासी दिलचस्पी थी। जब इन्होंने कलकत्ते का रुख किया तो वहाँ पर बहुत सी फिल्में बना करती थीं। इन्हें बतौर कैमरा असिस्टेंट रखा गया न्यू थिएटर्स प्राइवेट लिमिटेड में। ये वो वक्त था जब ये बतौर असिस्टेंट काम किया करते थे डायरेक्टर पी सी बरुआ के। इनका काम था पब्लिसिटी फोटोग्राफर का। इनके द्वारा खींची गई तस्वीरें इतनी खूबसूरत थीं कि उस ज़माने की मशहूर सिनेमा हस्ती नितिन बोस ने इनसे कहा कि क्यों नहीं तुम कैमरा डिपार्टमेंट ज्वाइन कर लेते हो। और तब इनकी तनख्वाह पंद्रह रुपये महीना थी। तब यह अंदाज़ा लगाना बड़ा कठिन था कि यह नौजवान आगे जाकर महानतम फिल्म मेकर्स में से एक बनेगा।
लड़का बहुत होशियार है।
न्यू थिएटर्स के लिए इन्होंने काफ़ी लंबे अरसे के लिए काम किया। उदयर पाथे बिमल रॉय साहब की पहली फिल्म थी जिसे इन्होंने डायरेक्ट किया था। उससे पहले ये बतौर असिस्टेंट ज़रूर काम कर चुके थे, लेकिन जब देखा कि कोलकाता फिल्म इंडस्ट्री ज़रा धीमे धीमे सिकुड़ रही है, तब इन्होंने मुंबई का रुख किया। यह दशक था पचास का, जिसमें इनकी टीम में थे editor Hrishikesh Mukherjee, screen writer Nabendu Ghosh, assistant director Ashit Sen और सिनेमेटोग्राफर कमल बोस। बाद में महान संगीतकार सलिल चौधरी भी इनकी टीम का हिस्सा बने। जब फिल्म दो बीघा जमीन बनाई गई तब तो कमाल ही हो गया।
शंभू अगर अपनी जमीन न बेचे तो यहाँ मिल बन ही नहीं सकती। क्यों रे शंभू, तू बेचेगा अपनी जमीन?
ए, पागल हो गए हो क्या? मैं अपनी जमीन कभी नहीं बेचूंगा।
साथ साथ परिणीता, बिराज बहू, मधुमती, सुजाता, परख और बंदनी का नाम कैसे भूला जा सकता है। इन तमाम फिल्मों ने बिमल रॉय को एक प्रेरणा स्रोत बना दिया नई पीढ़ी के लिए।
बिमल रॉय साहब बहुत ही हट के फिल्में बना रहे थे। एक तरफ न्यू थिएटर्स के साथ इन्होंने काम किया तो दूसरी तरफ मुंबई के सबसे बड़े स्टूडियोज में से एक बॉम्बे टॉकीज का यह हिस्सा बने। फिल्म रही माँ, जो कि सन उन्नीस सौ बावन में आई। अंतर्राष्ट्रीय सिनेमा का भी इन पे गहरा असर रहा। ऋषिकेश मुखर्जी रहे कि गुलजार, इन दोनों को ही बिमल रॉय ने जबरदस्त ब्रेक दिया था।
उन्होंने बुक कर लिया, आप भी फौरन साइन कर लीजिए, वरना पिक्चर लगते ही आसमान पे चढ़ जाएगा।
बिमल रॉय अक्सर बड़े खामोश रहा करते थे और इनकी फिल्मों में स्त्री चरित्र बहुत उभर कर आते थे, चाहे वो फिल्म सुजाता रही, मधुमती या फिर बंदिनी।
अब क्या मेरी पायल पहनने की उम्र रही है?
तो तू बूढ़ी हो गई है क्या?
बूढ़ी नहीं तो क्या?
जरा मुंह तो खोल, देखो कितने दांत गिरे हैं। <laughs> मोतियों की लड़ी चमक रही है और कहती है कि मैं बूढ़ी हो गई।
इस बात पर भी गौर करना होगा कि पहले मॉस्को इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में ये जूरी का हिस्सा बने थे। बिमल रॉय साहब कभी भी अपना खुद का घर खरीदना नहीं चाहते थे। उनसे पूछा जाता कि आप ऐसा क्यों करते हैं, तो जवाब मिलता कि ज़मीन जायदाद दरअसल सारे फसाद की जड़ है। ये खुद एक ज़मींदार परिवार से आए थे और इनके साथ ज़बरदस्त धोखा भी हुआ था। तब से बिमल रॉय ने ठान लिया था ये अपनी खुद की प्रॉपर्टीज नहीं खरीदेंगे, पर अपनी बीवी मोना बीना रॉय की बात ये न टाल सके और तब जाकर इन्होंने अपना खुद का घर खरीदा। इनका विवाह मोना बीना रॉय से हुआ। बिमल दा ने जब इन पे पहली नज़र डाली तो ये मंत्रमुग्ध हो गए। साल रहा होगा सन उन्नीस सौ उनतालीस जब इनकी शादी हुई। शादी का स्थान था बनारस।
ओम अग्निर्देवता वातो देवता सूर्यो देवता चंद्रमा देवता वसवो देवता।
उस वक्त मोना बीना जी मात्र सत्रह बरस की थीं और बिमल रॉय साहब अट्ठाईस बरस के। इस शादी से इन्हें तीन बेटियां हुईं, रिंकी, यशोधरा, अपराजिता और बेटा जॉय। ये बात भी दबी छुपी जुबान में सामने आई कि अपने ज़माने के मशहूर मारूफ अभिनेता अशोक कुमार और बिमल रॉय के बीच जरा मनमुटाव हो गया था, लेकिन बाद में फिल्म बंदिनी में इन दोनों ने काम किया और वो मनमुटाव दूर भी हुआ।
मिस्टर दास, इसका हमारे पिछले जन्म का जरूर कोई रिश्ता है।
बिमल रॉय साहब को फिल्म दो बीघा ज़मीं, परिणीता, बिराज बहू, मधुमती, सुजाता, परख, बंदिनी, इन सब के लिए बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला। इनकी बनाई फिल्म देवदास सभी को पसंद आई थी, जिसमें दिलीप कुमार इनके साथ जुड़े थे। उससे पहले बलराज साहनी इनकी फिल्मों का हिस्सा रहे।
जमीन चले जाने पर ही तो किसान का सत्यानाश हो जाता है हजूर, और फिर उस जमीन पर तो हमारा सात पीढ़ी पुराना मकान है। नहीं हजूर, जमीन तो मैं किसी हालत में नहीं बेच सकता। ये मजाल, इतनी जुर्रत।
और एक से बढ़कर एक कलाकार इनकी फिल्मों में काम करना चाहता था, चाहे वो अभिनेत्री नूतन रहीं कि वैजयंती माला। मीना कुमारी का नाम भी इस फहरिस्त में शामिल होता है।
मुंह खोले क्या देखते हो? जानते नहीं, ऐसी बातें किसी को बताया नहीं करते।
हाँ,
हाँ।
बिमल रॉय साहब दरअसल कुंभ मेला त्रासदी पे एक फिल्म बनाना चाहते थे। ये एक फिल्म बलूचिस्तान पर भी बनाना चाहते थे, जिसका जिम्मा इन्होंने ऋषिकेश मुखर्जी को दिया था, पर ऋषिदा को उस वक्त बलूचिस्तान जाने की आज्ञा नहीं मिली थी। बिमलदा मात्र छप्पन बरस की उम्र में इस दुनिया से चले गए। तारीख आठ जनवरी सन उन्नीस सौ छियासठ। इन्हें कैंसर हो गया था। बिमल रॉय की फिल्में देखकर बहुत से फिल्म मेकर्स पिक्चर बनाना सीखते हैं और बहुत से अभिनेता सोचते हैं कि काश ऐसा डायरेक्टर हमें भी मिलता। यकीनन अंतर्राष्ट्रीय सिनेमा में महानतम फिल्म मेकर्स में से एक बिमल रॉय माने जाते हैं और सदैव माने जाते रहेंगे। महान प्रतिभाओं के जीवन के बारे में जानने के लिए सब्सक्राइब करें People and History.